ऊपर से क्रिस्पी क्रंची और अंदर से हरा भरा सॉफ्ट जो मुँह में जाते ही घुल जाए। ऐसा है ये cheese paneer paratha recipe. तो आज की रेसिपी है cheese paneer paratha recipe.
Hello friends, welcome back to Sunita kitchen. तो कैसे हो आप लोग?
पनीर पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम आटा गूंदेंगे। तो हम ले लिए हैं दो कटोरी आटा, उसमें डाल रहे हैं मोयम डालने के लिए रिफाइंड और डालेंगे स्वादानुसार नमक। सब मोयम को आटे में अच्छी तरीके से मिलाएँगे। हम यहाँ पर गेहूँ का आटा यूज़ किए हैं, आप मैदे से भी पनीर पराठा बना सकते हैं। तेल को आटे में सब तरफ़ मिलाने के लिए हम इस तरह रब रब करेंगे और आटे में तेल को सब तरफ़ मिलाएँगे। पानी डालेंगे और आटे को गूंदेंगे। आटा गूंदते समय ध्यान यह दें कि आटा ना सॉफ्ट होना चाहिए ना हार्ड। देखिए इस तरीके से होना चाहिए। पनीर के परा, लिफाफा पराठा के लिए हमें इस तरीके से थोड़ा टाइट आटा चाहिए। पनीर लिफाफा पराठा का हमें सेप देना है। अगर आटा मुलायम रहेगा तो हम लिफाफा का सेप कैसे दे पाएँगे, इसलिए हमें डो को टाइट सानना है, मुलायम सानना है। अब ये हम स्लरी की तैयारी कर रहे हैं। लिफाफा बनाते समय हम इसे यूज़ करेंगे, हम दिखाएँगे इसे कैसे यूज़ करेंगे। दो चम्मच आटा है, पानी मिलाएँगे और फेंटेंगे खूब अच्छे से और इसकी स्लरी या घोल तैयार करेंगे। अब बारी है पनीर की स्टफिंग तैयार करने की। तो हम एक पाव पनीर की लिए हैं और सारे पनीर को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस किए हुए पनीर में मिलाएँगे हम प्याज। चॉपर से हम तीन प्याज को एकदम बारीक कर लिए हैं और डाले हैं प्याज। तीन मिर्च को हम बारीक काट लिए हैं और थोड़ा सा हरी धनिया, उसे भी डालेंगे प्याज के ऊपर। डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला, डालेंगे चाट मसाला, डालेंगे स्वादानुसार नमक। सभी चीजों को मिक्स करेंगे। अब बारी है पराठा बनाने की। तो हम आटे को एक बार फिर से इस तरीके से गूंद लेंगे। एक लोई तोड़ेंगे। खूब पतली रोटी बनानी है। आप जो लोई लिए हो उससे जितना भी पतला बना सकते हो उतना पतला बनाना है, क्योंकि स्टफिंग और लिफाफा बनाने के बाद हमें बेलना नहीं है, तो हमको इसी समय बेलना है। खूब बड़ी सी रोटी बेलने के बाद हम रोटी के बीचों बीच में रखेंगे चीज स्लाइस और जो पनीर की हम स्टफिंग तैयार किए हैं उसे खूब भर भर के लगाएँगे। चारों तरफ खूब भर भर के हम स्टफिंग लगाएँगे।
चारों कॉर्नर में हम अच्छे तरीके से स्टफिंग लगाएँगे। अब इसको लिफाफा का शेप देने जा रहे हैं। एक तरफ़ को मोड़ेंगे। जो हम स्लरी बनाए थे, आटे की उसे लगाएँगे। स्लरी को आटे का जो घोल है, उसको अच्छे से लगाने के बाद हम दूसरे साइड से रोटी उठा के उसके ऊपर रख देते हैं। अब ऊपर नीचे लिफाफा वाला शेप देना है तो आप देख सकते हैं हम ये शेप कैसे दे रहे हैं। मेक श्योर कि हमारा पनीर लिफाफा पराठा कहीं से खुला ना हो तो हम सब तरफ़ दबाएँगे। देखिए हमारा लिफाफा पराठा तैयार है सिकने के लिए। तो हम तावे में डाल दिए हैं हमारा पनीर लिफाफा पराठा। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह है कि हमें इस समय चारों तरफ़ सेकना है और बिल्कुल तेल यूज़ नहीं करना है, क्योंकि हमने चीज़ के ऊपर खूब ढेर सारा पनीर का स्टफिंग किया था तो ये पूरा लिफाफा बन ही गया है। तो हमको इस तरह चौड़ाई को भी सेकना ज़रूरी है, नहीं तो ये कच्चा रह जाएगा। क्योंकि अंदर चीज़ भरा हुआ है, इसलिए हम इसे आधे से ज़्यादा सेक लेंगे, उसके बाद तेल यूज़ करेंगे, नहीं तो चीज़ भी गर्म होके, मेल्ट होके पराठा फट सकता है। बताइएगा हमारा लिफाफा तैयार हुआ है कि नहीं, प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। और देखिए, क्योंकि चौड़ाई बहुत हो गया है तो फिर अब इसे बट्टा की तरह ही सब तरफ़ से सेकेंगे। सेकते समय पराठे को ये भी ध्यान रखना है कि गैस का फ्लेम एकदम लो हो, ताकि अंदर तक धीमे आँच में सिक सके। हमने पनीर लिफाफा पराठा को आधे से ज़्यादा बिना तेल के सेके हैं, आधा से ज़्यादा सिक चुका है। अब हम ऑयल को ब्रश से लगा रहे हैं। ये हम इसलिए किए हैं कि हमारा पराठा फट ना जाए, इसलिए लास्ट में ही हमारा सब पूरा पराठा तैयार होने के बाद ही हम तेल से ग्रीस कर रहे हैं। और देखिए हमारा पराठा एकदम डन हो गया है, बहुत क्रिस्पी क्रंची बना हुआ है ये।
आज का पराठा बहुत टेस्टी बना हुआ था, ये मेरे बच्चों को बहुत पसंद आया है। तो एक बार अपने घर में ट्राई कीजिए, तब समझ में आएगा कि मैं क्या कह रही हूँ। तो आज का पराठा हमारा हो गया है डन। तो ये है ना बाहर से क्रिस्पी क्रंची और अंदर से सॉफ्ट मुलायम और मुंह में घुल जाने वाला। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। Bye bye friends, thanks for watching.